बहुत बहुत स्वागत है आपका। Thank you very much for coming to the session. तो आज की प्रैक्टिस हम शुरू करते हैं। देखिए कुछ डेली कॉन्वर्सेशनल सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर्स हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। छोटी छोटी ग्रामर की गलतियां, sentence formation में वर्ड ऑर्डर आगे पीछे हो जाता है, उन गलतियों को सुधारेंगे। So I will be sharing my screen with you. Screen मैं आपके साथ में शेयर कर देता हूँ। देखिए प्रैक्टिस करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? You just need to test your English while watching the video. जितना भी आता है उसके हिसाब से इन बातों को कहने की कोशिश करिए और हर सेंटेंस को हम तीन चार तरीके से कहेंगे और ग्रामर साथ के साथ उसकी डिस्कस कर लेंगे, राइट। जैसे कि आपके बच्चों में सबसे ज्यादा समझदार कौन है? अब मान के चलिए आपको किसी से पूछना पड़े आपके बच्चों में सबसे ज्यादा समझदार कौन है। देखिए तीन चार तरीके से कहेंगे। पहला तरीका हो गया which of your kids is the smartest. Which यानी कौन सा वाला, ऑफ your kids यानी जितने बच्चे हैं, which of your kids is the smartest. इस तरीके से आपने पूछ लिया। अब देखिए इसी चीज में अगर हम मान के चलिए यहाँ तो स्मार्टेस्ट कह रहे हैं सबसे ज्यादा समझदार, तो ई एस टी लगा देते हैं, right. Which of your kids is smartest, इस तरीके से आपने कह दिया। अगर मैं ये कहूँ इनमें ज्यादा समझदार कौन है, राइट, जितने भी बच्चे बैठे हैं इनमें ज्यादा समझदार कौन है, so which of your kids is smarter. Smarter कर दिया तो कंपैरिजन कर दिया, स्मार्टेस्ट कह दिया तो बहुत ज्यादा सबसे ज्यादा कह दिया। अब मान के चलिए मैं किसी से पूछने लग जाऊं कि कम स्मार्ट कौन है, तो which of your kids is less smart, इस तरीके से कह दिया। लेस स्मार्ट ना कह करके मैं डायरेक्ट भी पूछ सकता हूं which of your kids is the most innocent, which of your kids is the most innocent यानी सबसे ज्यादा अ, सीधा कौन है, राइट। तो ये हमें थोड़े थोड़े ऑल्टरनेटिव्स पता होने चाहिए। तो रहा क्या इसके अंदर, जब भी हम पूछ रहे हैं किसी बच्चे का नेचर तो स्ट्रक्चर वही है, बस सामने का एक आगे वाला जो है वर्ड बदल दिया हमने। अब इसी बात को which of your kids is the smartest, इसी बात को एक दूसरे तरीके से समझते हैं। देखिए इस तरीके से बोल करके देखिए, who is the smartest among all your kids. अब देखिए which of और अमंग, इनमें थोड़ा सा फर्क क्या है। जैसे हिंदी में कहा जाए कि हम में और हम में से, जैसे आपके बच्चों में सबसे ज्यादा समझदार कौन है या आपके बच्चों में से सबसे ज्यादा समझदार कौन है, बस इतना सा फर्क है। लेकिन ये कई बार हमें एग्जैक्ट फीलिंग देनी पड़ती है। जैसे मान के चलिए मैं ये कहने की कोशिश करूं कि हमारे बीच में एक इंजीनियर है, एक ग्रुप में हम लोग बैठे हुए हैं, अब मैं कहूं हम में एक इंजीनियर है, there is an engineer among us, यानी हम में, हम में से अलग नहीं कर रहा हूं मैं, इसी ग्रुप में है, so there is an engineer among us. अब मैं कहूं हम में से एक बंदा इंजीनियर है, so one of us is an engineer, यानी मैं उसको अलग कर दिया है, राइट। जैसे मैं कहूं कि, अ, हम में से तीन लोग जा रहे हैं, हम में से तीन लोग जा रहे हैं, three of us are going. तो जब हम सेपरेट करके किसी की बात कर रहे हैं तो ऑफ देम, राइट, और अगर उन्हीं में इंक्लूड करके बात कर रहे हैं पूरे ग्रुप की तो अमंग देम, यानी उनमें। I hope समझ में आया होगा। So which of your kids is the smartest, यानी बच-, आपके बच्चों में सबसे ज्यादा स्मार्ट कौन है, या फिर who is the smartest among all your kids, आपके जितने बच्चे हैं इनमें सबसे ज्यादा स्मार्ट कौन है। तो ये छोटा छोटा सा बस हमको फॉर्मेशन पता होना चाहिए एग्जैक्ट किस तरीके से किस लहजे में कह रहे हैं हम। एक तरीके से और बोल दीजिए इसी सेंटेंस को, who is the smartest of all your kids, यानी कि सबसे ज्यादा स्मार्ट कौन है ऑफ ऑल your kids, आपके जितने बच्चे हैं उन सब में से एक। So who is the smartest of all your kids.
अब करना एक्चुअल में करना क्या है कि एक सेंटेंस को सुनिए, उस सेंटेंस में जो वर्ड्स देख रहे हैं, ग्रामर देख रहे हैं, उसको समझने की कोशिश करेंगे ना, एक महीने से ज़्यादा नहीं लगेगा, पूरी English आ जाएगी आपको, क्योंकि 500 सेंटेंस को सुन लेंगे तो सारी की सारी ग्रामर आपको समझ आ चुकी होगी, राइट। अब अगले सेंटेंस को एक बार ट्राई करिए, फिर जिस तरीके से हम लिखते हैं उनमें फिर आप ग्रामर समझने की कोशिश करिएगा। जैसे कि अगर आप किसी सीनियर सिटीजन से उनके बच्चे की उम्र पूछो, किसी बुजुर्ग से उनके बच्चे की उम्र पूछो, तो शायद ही कोई ऐसा होगा जो बता पाएगा। अगर आप किसी बुजुर्ग से उनके बच्चे की उम्र पूछो तो शायद ही कोई ऐसा होगा जो बता पाएगा। छोटे छोटे पोर्शंस हैं, दो तीन तरीके से कहेंगे और ग्रामर समझ लेंगे साथ में। जैसे कि बिल्कुल simple, if you ask a senior citizen for the kids age, ये मैंने जानबूझ के इसमें एक गलती करी हुई है, I want you to find that error in this sentence. उस गलती को ढूँढने की कोशिश करिए सेंटेंस में क्या गलत है। So if you ask a senior citizen for the kids age, you will hardly find anyone who could tell you the exact age. Hint दे देता हूं मैं आपको, चलिए ऊपर वाले सेंटेंस में एक गलती है, if you ask a senior citizen for their kids age, इसमें एक्चुअल में गलती क्या है, इसमें गलती है फॉर की। If you ask a senior citizen their kids age, ये सही है। फॉर हम एक्चुअल में कहाँ इस्तेमाल करते हैं, देखिए आस्क के साथ बहुत सारे सेंटेंसेस गलत हो जाते हैं, क्योंकि आस्क का मतलब रिक्वेस्ट करना, पूछना और कुल मिला के कुछ मांगना, तो इसके साथ में फिर ग्रामर जो हम यूज़ करते हैं आस्क वर्ड के साथ, उसके हिसाब से सेंटेंस का मीनिंग बदल जाता है। तो मान के चलिए कि मैं इसमें फॉर कहाँ यूज़ करूँगा, जैसे मैं ये कहूँ कि मैंने अपनी बेटी से चाय मांगी, I ask my daughter for a cup of tea, जब मैंने कुछ मांगा तो आई आस्क्ड फॉर समथिंग। और अगर मैंने कहा उसको कि मुझे चाय ला दो, I ask my daughter for a cup of tea, चाय मांगी। अब मैंने उससे एक नॉर्मल क्वेश्चन किया, मांगा कुछ नहीं, मैंने उससे पूछा कि आज तुम्हारा एग्जाम है, I asked her if she has an exam. जैसे मैंने कुछ मांगा है तो आई आस्क्ड फॉर समथिंग, और कुछ जनरल बात पूछी है केवल तो आई आस्क्ड समथिंग। तो यहां पर हमने क्या करा, if you ask a senior citizen their kids age, या फॉर हटा दो, यानी मांग नहीं रहे, केवल जनरल क्वेश्चन कर रहे हैं। If you ask a senior citizen their kids age, you will hardly find someone who could tell you the exact age. I hope समझ में आएगा फॉर कहां पर हम यूज करते हैं। जैसे मैं आपसे मदद मांग रहा हूं, so I am asking you for help, right. अब मैं कहूँ क्या मैंने आपसे कुछ पूछा, did I ask you anything, right. तो फॉर के साथ जब हम कुछ मांगेंगे, मैं आपसे पैसे मांग रहा हूं, I am asking you for money, right. मैं आपसे कुछ नहीं मांग रहा, I am not asking you for anything, क्योंकि कोई भी चीज, राइट, मैं आपसे कुछ नहीं पूछ रहा, I am not asking you anything. अब आपको I hope समझ में आ गया होगा, तो एक बार रिपीट करिए इसी सेंटेंस को। तो ये छोटी छोटी गलतियां हैं, हमने आस्क के साथ फॉर कई बार सुन लिया तो हमने याद कर लिया, फिर वो गलत हो जाता है जब तक हमें पर्पस नहीं पता होगा। So if you ask a senior citizen their kids age, you'll hardly find anyone who could tell you the exact age, जो आपको exact age बता पाए। अब मैं इसको दूसरे तरीके से लिखता हूं, उस सेंटेंस का ग्रामर और वर्ड ऑर्डर समझने की कोशिश करिएगा। Say if you ask a senior citizen how old the child is, यहां पर देखिए हम यहाँ पर कह रहे हैं, पूछ नहीं रहे हैं, राइट। क्वेश्चन जैसा साउंड कर सकता है। अक्सर गलती क्या होती है सेंटेंस में, कई बार इस तरीके से कह दिया जाता है इफ यू आस्क, मतलब कि if you ask a senior citizen how old is their child, तो वो गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पूछ नहीं रहे हैं। मैं आपसे पूछूं आपके बच्चे की उम्र क्या है, how old is your child, ये क्वेश्चन हो गया, राइट। लेकिन मैं कहूँ मैंने उनसे पूछा, I ask them how old their child is, मैंने उनसे पूछा उनका बच्चा कितने साल का है, तो वहां क्वेश्चन नहीं कर रहा, स्टेटमेंट है। तो ये वर्ड ऑर्डर बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो पूरी English खराब हो जाएगी। So if you ask a senior citizen how old the child is, I bet most of them won't be able to tell you. ज्यादातर उनमें से, देखिए फिर से वही आ गया, सीखने का ज्यादा नहीं है, चालीस पैंतालीस के grammar, grammar के रूल हैं। So I bet most of them, यानी जिनसे भी पूछोगे उनमें से ज्यादातर, द मोस्ट का मतलब हो गया ज्यादातर। So most of them won't be able to tell you. If you ask a senior citizen how old the child is, I bet most of them won't be able to tell you. तो छोटे-छोटे पोर्शंस का grammar वर्ड ऑर्डर जब समझ लेंगे ना, तो वही छोटे-छोटे पोर्शंस एक दूसरे के साथ जुड़ के आपको सेंटेंस बन जाते हैं, पैराग्राफ बन जाते हैं। तो I hope आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा grammar समझ में आया होगा। नाउ अगले सेंटेंस को बोलने का ट्राई करिए। वो ज्यादातर बच्चों के जन्म को किसी बड़ी घटना से जोड़कर याद रखते हैं, यानी कि if you ask a senior citizen the kid's age, you will hardly find someone who could tell you the exact age. क्योंकि ज्यादातर क्या करते हैं, वो ज्यादातर बच्चों के जन्म को किसी बड़ी घटना से जोड़ के याद रखते हैं। सी सिंपल तरीके से, they usually remember, they usually remember the kids births by linking them to a big event. They usually remember, अक्सर याद रखते हैं, यानी कि मोस्ट ऑफ देम रिमेंबर कहा जा सकता है, मोस्ट ऑफ देम, उनमें से ज्यादातर लोग, मोस्ट ऑफ देम, फिर से वही, most of them remember the kids birth by linking them to a big event, यानी कोई बड़ी घटना से लिंक करके रखते हैं। अब जैसे हमने यहाँ पे कह दिया by linking them to a big event, यहाँ पर आप एसोसिएट भी कह सकते हैं, कनेक्ट भी कह सकते हैं। जैसे कि they usually remember the kids births, they usually remember the kids birth by associating them to a big event, by connecting them to a big event. तो ये इंटरचेंजेबली जो हम वर्ड्स यूज कर रहे हैं, ये सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है और इसको सीखने का सबसे बेस्ट तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखिए, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि लगभग रोजाना एक video अपलोड करते हैं हम सिर्फ आपके लिए। और नोटिफिकेशन बेल आइकन को साथ में दबा दीजिएगा, जिससे जैसे ही हमारा video अपलोड होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और दूसरा, आप हमारी live classes ज्वाइन कर सकते हैं। उसका सबसे बड़ा फायदा क्या है, सबसे पहले हम आपको अपने प्रैक्टिस ग्रुप में ज्वाइन कर लेंगे, जहां पे आप रियल टाइम में दूसरे पार्टिसिपेंट के साथ प्रैक्टिस कर पाएंगे। पूरा दिन चैटिंग कर सकते हैं, फोन पे बात कर सकते हैं, ग्रुप कॉल में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ग्रुप कॉल में होता क्या है, किसी भी टॉपिक पे बात छिड़ जाती है, जैसे कि आपका सबसे बड़ा बेटा कितने साल का है, आप इतने बड़े तो लगते नहीं है, आपका बेटा तीस साल का है, आप तो खुद ऐसे लगते हो कि चालीस साल के हो। तो इस प्रकार के इडियोमेटिक कॉन्वर्सेशनल sentences जब तक हम सुनेंगे नहीं, अटके रह जाएंगे ट्रांसलेशन लगा लगा के। तो वहाँ पे पूरे दिन कॉन्वर्सेशन चलती रहती है, तो आपको पता चलेगा इन बातों को किस तरीके से कहा जाना है, राइट। अब बहुत, बहुत सारे लोग होते हैं वहाँ कॉन्वर्सेशन में, तो कोई अपने तरीके से बेसिक ट्रांसलेशन करता है, कोई इडियोमेटिकली बोलता है। तो ये ऑल्टरनेटिव जितने तरीके से हम यहाँ इन sentences को कह रहे हैं, ये ऑल्टरनेटिव्स पता चल जाते हैं एक बात को कहने के कितने तरीके हैं जनरली।
कॉमनली कौन से वर्ड्स यूज हो रहे हैं इस सिचुएशन में, राइट। सारा गेम एटमॉस्फेयर का है, तो यहाँ आपको एक माहौल मिल जाएगा जहाँ पे आप जब चाहें जितनी चाहें प्रैक्टिस करिए। और फिर जो कॉन्वर्सेशन के दौरान कहीं सुना है किसी ने, कोई भी कंफ्यूजन्स वगैरह रह जाते हैं कि ये सेंटेंस ठीक है गलत है, या फिर ये ग्रामर क्यों लगाई जा रही है, इस ग्रामर को कोई समझ नहीं आ रहा ग्रामर का पार्ट, उसके लिए लाइव सेशन होते हैं शाम को। वहाँ पर we simply come together every evening and we discuss some complicated grammatical rules and sentence structures. Discussion में बैठेंगे, पंद्रह बीस दिन में पूरी ग्रामर समझ में आ जाएगी, क्योंकि चालीस से पैंतालीस ग्रामर के रूल हैं और कुछ भी नहीं है सीखने का। तीन सौ करीबन स्ट्रक्चर हैं, एक महीना बहुत है, सफिशिएंट है सीखने के लिए, और सेंटेंसेस को बोलने के लिए, फ्लुएंसी के लिए, आदत में डालने के लिए प्रैक्टिस पार्टनर्स मिल जाएंगे। जब चाहें जितनी चाहें प्रैक्टिस करिए, तो मोस्ट वेलकम है। live classes में आप आइएगा और बाकी चीज़ें आप व्हाट्सएप कर दीजिए मुझे, वहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं, राइट। सो मैंने अपने अंकल से पूछा कि आपके बड़े बेटे की उम्र कितनी है। मैंने अंकल से पूछा, अब यहाँ भी मैं आपसे नहीं पूछ रहा हूँ, बता रहा हूँ कि मैंने कुछ पूछा था, तो स्ट्रक्चर देखिएगा। I ask my uncle how old his eldest son is. How old is his eldest son नहीं कहा मैंने, क्वेश्चन नहीं कराया ना। तो I ask my uncle how old his eldest son is. मैंने उनसे कहा कि उनके बड़े बेटे की उम्र कितनी है। आप देखिए इसमें दो, दूसरा जो सेंटेंस लिख रहा हूँ फर्क समझिएगा, एक में कह रहे हैं एल्डेस्ट और एक में कह देंगे oldest. So I ask my uncle the age of his oldest son. Elder और ओल्डर में फर्क क्या है? एल्डर मतलब हम दर्जे की बात कर रहे हैं किसी के, जैसे कि यू आर माई एल्डर, यानी कि आप मेरे बड़े हैं, right. You are older than me, आप मुझसे उम्र में बड़े हैं। तो जहां भी हम ओल्डर वर्ड यूज कर रहे हैं वहां पर हम नंबर्स की, एज के नंबर्स की बात कर रहे हैं, और एल्डर जब हम यूज कर रहे हैं तो हम उसके ओहदे की, उसकी पोजीशन की बात कर रहे हैं। I ask my uncle how old his eldest son is, यानी जो सबसे बड़ा है उसकी उम्र कितनी है। और नीचे वाले में मैंने उसका एज नंबर पूछ लिया, बस वर्ड्स देख लीजिएगा। I ask my uncle the age of his oldest son, right. Now वो बोले ये तब पैदा हुआ था जब इंदिरा कांड हुआ था। वो बोले ये तब पैदा हुआ था जब इंदिरा कांड हुआ था। देखिए फिर से, अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा? Because most of our senior citizens associate the kids birth to a big event, यानी बड़ी बड़ी जो घटनाएं हुई होती हैं उनसे एसोसिएट करके रखते हैं। सो, वो बोले ये तब पैदा हुआ था जब इंदिरा कांड हुआ था। So he said he was born when Indira Gandhi was assassinated. Assassinate एक बहुत ज़्यादा टेक्निकल टर्म है इसी बात के लिए, जब षड्यंत्र के इरादे से थोड़ा सा हत्या वगैरह कर दी जाती है किसी की तो असैसिनेट कर दिया जाता है। तो एक्चुअल में जो एक षड्यंत्र रच के जो हत्या करी जाए वो असैसिनेशन है। So he said he was born when Indira Gandhi was assassinated. लेकिन ड्यूरिंग द कॉन्वर्सेशन आप इंटरचेंजेबली वर्ड्स तभी यूज कर पाएंगे जब आपने किसी को यूज करते सुना होगा। आप कह सकते हैं he said he was born when Indira Gandhi was killed, he was born when Indira Gandhi died. तो ये ऑल्टरनेटिव वर्ड्स हम इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं। बस ये है कि ये पोर्शन वर्ड ऑर्डर ठीक होना चाहिए हमारा, असैसिनेटेड की जगह डाइड कह दो, किल्ड कह दो, इस तरीके से चल जाएगा, ग्रामर ना गलत हो सेंटेंस में। नाउ ये झाड़ू बिल्कुल घिस गई है।
ये सुबह सुबह का कॉन्वर्सेशन है। आप देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंसेज हैं, बहुत छोटी सी गलतियां हैं, उनको करेक्ट करते हैं, राइट। ये झाड़ू बिल्कुल घिस गई है, तो जब भी कोई चीज़ कमज़ोर हो जाती है, घिस जाती है, तो वो एक्चुअल में वॉर्न आउट हो जाती है। This broom is completely worn out. Worn out, जैसे कोई भी चीज़ घिस जाती है, जैसे जूता घिस जाता है, पहन पहन के कपड़े घिस जाते हैं, तो वॉर्न आउट हो जाते हैं। मशीन भी वॉर्न आउट हो सकती है। So this broom is completely worn out, यानी कि ये पूरी की पूरी घिस गई है। तुम नई क्यों नहीं मंगवा लेते हैं, तुम नई क्यों नहीं मंगवा लेती हैं। अब देखिए इसमें जोर देंगे हम थोड़ा सा, दोनों सेंटेंस साथ में बोलिएगा। जैसे कि why don't you get a new one, why don't you get a new broom कहा जा सकता है, लेकिन this broom is completely worn out, why don't you get a new one. तो एक इंडिविजुअल सेंटेंस से उभरना है। जब आप कॉन्वर्सेशन करेंगे रियल टाइम में तो आपको दो दो तीन तीन सेंटेंसेस इकट्ठे बोलने पड़ेंगे। You will find it very easy. Message पहुंचाने के लिए हो सकता है एक सेंटेंस अधूरा बोल दिया, अगले से उसको क्लियर कर दिया। इंडिविजुअल सेंटेंस से पूरे की पूरी स्टोरी पहुंचाने की कोशिश नहीं करनी है, राइट। तो करना क्या है, कॉन्वर्सेशन में पार्टिसिपेट करना है। So this broom is completely worn out, why don't you get a new one, नई क्यों नहीं मंगवा लेती हो ना। उन्होंने क्या कहा, और कौन है लाने वाला, जब तुम्हें दिख रही हो तो खुद ले आओ। और कौन है लाने वाला, ये घर की बात हो रही है कि घर में और कौन है लाने वाला, जब तुम्हें दिख रही है तो खुद ही ले आओ। देखो who else is here to bring that, यहां पर कह रहे हैं हु एल्स, और कौन, राइट। हु एल्स मतलब और कौन, और अलावा, एल्स मतलब अलावा, तुम्हारे अलावा कौन है। Who else is here to bring that, और कौन है लाने वाला। If you can see it's worn out, why don't you get it yourself. If you can see, देखो यहां पर तुमको दिख रही है, राइट। हम ऐसे नहीं कहते इफ यू आर सीइंग, उस तरीके से नहीं, वो छोटी छोटी चीजें डिस्कशन में सुन सुन के समझ में आ जाती हैं। सो, uh, मैं मान के चलिए मैं आपको देख रहा हूँ, राइट, तो आई एम सीइंग यू ना कह करके कहूँगा I can see you, right, मैं आपको सुन पा रहा हूँ, तो आई एम हियरिंग यू ना कह करके आई कैन हियर यू। ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत मायने रखती हैं जो हमारे सेंटेंस को बड़ा ऑकवर्ड कर देती हैं, right. So who else is here to bring that, if you can see it's worn out, why don't you get it yourself, खुद से क्यों नहीं ले आते हैं, राइट। एक बार रिपीट करिए मेरे सेंटेंस को, हर सेंटेंस को तब तक रिपीट करा करें जब इस लहजे में ना बोलें जिस प्रकार से मैंने यहाँ पर बोला। So who else is here to bring that, और कौन है लाने वाला। If you can see it's worn out, why don't you get it yourself. तो जब आप समझ के बोलेंगे ना, खुद से आपका टोन, वॉइस टोन जो है ऊपर नीचे जाएगा, right. Now look at the next sentence, खुद से बोल करके देखिए एक बार इस सेंटेंस को। मैं तो बस तुम्हारे कहने का इंतजार कर रहा था, मैं तो बस तुम्हारे कहने का इंतजार कर रहा था, and then I bring it, उसके बाद मैं ले आऊंगा। मैं तो बस तुम्हारे कहने का इंतजार कर रहा था। So I was just waiting for you to give me an order, I was just waiting for you to give me an order. मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था, मान के चलिए मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं, I am waiting for you. मैं तुम्हारे आने का इंतजार कर रहा हूं, I am waiting for you to come, right. मैं तुम्हारे जाने का इंतजार कर रहा हूं, इस सेंटेंस को लिखिएगा, मैं तुम्हारे क्वेश्चन पूछने का इंतजार कर रहा हूं। I want you to write this sentence in comments, please लिखिएगा मैं तुम्हारे क्वेश्चन पूछने का इंतजार कर रहा हूं और फिर मैं जवाब दूंगा। पूरा सेंटेंस लिखिएगा पॉज करके, मैं तुम्हारे क्वेश्चन पूछने का इंतजार कर रहा हूं और फिर मैं जवाब दूंगा।
प्लीज़ लिखिएगा कमेंट्स में, राइट। हर सेंटेंस को हम पढ़ते हैं, अगर आपका सेंटेंस ठीक होगा then I give you a like, तो समझ जाएगा करेक्ट है, गलत होगा तो उसको करेक्ट कर देंगे ना। जैसे कि सुबह सुबह मेरा मूड खराब मत करो, मैंने कह दिया I was just waiting for you to give me an order, मैं सोच रहा था कि तुम ही ऑर्डर दो तभी लेकर के आऊँ। उन्होंने कहा सुबह सुबह मेरा मूड खराब मत करो, सुबह सुबह यानी कि early morning. So don't spoil my mood early morning, don't ruin my mood early morning, don't spoil my mood early in the morning. ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, रिपीट कर लीजिए सेंटेंस को और प्लीज़ इस सेशन के बारे में आप मुझे फीडबैक दीजिएगा, इससे थोड़ा बहुत आपको हेल्प मिली या नहीं मिली। सीखने का बेस्ट तरीका फिर से मैं एक बार आपको याद दिला देता हूँ, कोई भी सेंटेंस पिक करिए, उसका ग्रामर वर्ड ऑर्डर समझिए, 500 सेंटेंसेस में फ्लुएंसी आ जाएगी।